और ये सद्धिगुरु देव की जये सद्धिगुरु कभीर साहिब काग्रन्त दीजक्ष दीजक्ष के बसंत प्रक्राण का आज छठापाद है सद्धिगुरु कहते हैं माई मोर मनुसा अतिरे सुजान धन्धा कुटी कुटी करत दिहान बड़ी भोर उठ आंगन बाढ़ बड़ो खांच लिए गोवर काढ़ बासी भात मन से लिहल खाए बड़ो घैल लिए पानी को जाए अपनी सैया की मैं बानूंगी पाठ ले बेचूंगी हाटो हाट कहां ही कभीर ये हरी के काज जोईया के ढिग रही कौनी लाज इस पद में एक रूपक उभर करके आता है ऐसा लगता है कि वेक्टिगत किसी का एक यहाँ पर इसके व्यवहार, सभाव और जीवन का जिक्र किया गया आएक रूपक का भी मनन कर लेते हैं मनो एक यूती लड़की अपनी ससुराल से पहली बार नईहर आई हूँ विवाह के पस्चात, ससुराल लड़कियां जाती हैं और ससुराल जब पहली बार गई तो वहां से लौट करके नईहर आई तो अक्सर लोग जानना चाहते हैं कि बेटी के ससुराल का क्या हाल है वहां के लोग कैसे हैं अक्सर मा पूछती है विशेश रूप से तो मा ने पूछा और मा ने लड़की के पती के बारे में पूछा कि बेटा तुम्हारे पती कैसे हैं तो उसने बताया कि है माता मेरे पतिदेव बड़े समझदार हैं वे आधी रात के बाद से ही धेकी से धान कूट डालते हैं और धान कूपते कूपते ही उनका सबेरा होता है। वे सुबा से ही उठ जाते हैं और उठ करके घर, आंगन, दर्वाजे जूर तद जाडू लगा डालते हैं। पती देव केवल इतना ही नहीं, परिश्रमी ही नहीं हैं, वे बड़े संतोसी भी हैं। वे बासी भाज बड़े प्रेम से खा लेते हैं। में रखती हैं। और हिर्रे में उनके लिए बड़ा फ्रेम रखती हैं। और उनकी महिमा को उनके उनानवाद को में जगा जगा जगाओंगी। चभीर साहिब कहते हैं कि अगर ऐसा वफादार पती मिल जाए, तो इसे पती के साथ रहने में क्या हर्ज है। आनन्द है। यह तो रूपक हुआ, ऐसा किसी को पती मिल जाए, जो इतना मेहनत करता हो, तो फिर पती का तो भठा बैठ जाएगा थोड़े दिनों में। अब अतनी मस्त आनन्द मनाती रहेगी। लेकिन यहां पर उस पती को बड़ा आनन्द है। जो पती ऐसा मेहनत करता है, साहिब कहते हैं, उसको बड़ा आनन्द है। वो पती कोई बाहर की बाती है। यह तो एक रूपक दिया गया, किसी वेक्ती का जिक्र है। लेकिन सद्गुरु कबीर सहेब ऐसे व्यवहार में रिष्टा नहीं चाहते हैं। वे मनुस्य नर या नारी कोई हो, सब को एक रिष्टी से देखते हैं, और सब को प्रेम, सेवा, सहयोग, सहानुभूती का बरताव बरतने के लिए कहते हैं। तो यहां कैसे कहेंगे कि पत्मी वैट ही रहे और पती हर मेहनद के लिए दोड़ता रहे। किन्तु उनका ये व्यक्तियत किसी डंग से किसी के लिए बात नहीं है, ये आध्यात्मिक उपदेश है। तो आध्यात्मिक उपदेश में चर्चा ये आती है कि स्वरूपस्त बृत्ति में मन की अनेक बृत्तियां होती है। एक मन होता है, एक मन की सोच या तरंग होती है कि वो संसारा सक्त होती है। और जो संसारा सक्त, देहा सक्त वृत्ति होती है, वे राग, ध्येस, और बहर विरोध, चीजों के लिए राध दिन सोचना, आपाधापी के बारे में, और मोह बहर के बारे में, खाने पीने के लोलुपता के बारे में, किसी को तकलीप हो जाए, लेकिन हमारा स्वार्थ सदना सहिए, इनी बातों के लिए, वो सोचती रहती है, यह संसारी मनोबृत्ती है, लेकिन जिसकी मनोबृत्ती स्वरूप में अनुराग रखती है, वह मनोबृत्ती वक्ति को बहुत सुख देती है, बड़ी प्रशन्यता देती है, ऐसा वक्ति सब समय साथिक विचार कामक्रोध लोग मों की बातों को नहीं सोचते, धन रुपए पैसे जमीन आदी के बारे में सोचते हैं, लेकिन जब जरूरत होती है, ठोड़ा का हर्दम उसी के लिए राद दिन सोचते रहना पैसा कहां से आवे, उनकी जमीन मुझे कैसे मिल जाए, यहां और भी वहर सुमय वे अपने आपके बारे में शरूप के बारे में शांती, दया छमा, प्रेम, धयर्य सै्यम गुरु ज्यान, ध्यान-षाधना इन विचारदाराओं में अपने मन को रखता है, ऐसा जिसका चित्व होता है, जिसका साथ्प्त विचार है, कल्यान बहा मनो व्रित्ती है, योगदर्शन में उसे कल्याण बहा कहा दया है कल्याण बहा और पाप बहा जिस मनो वृत्ती से व्यक्ति का मन अंतर मुख हो स्वरूप ज्यान और स्वरूप इस्थिती की निश्चेता हो और उसी का चिंतन हो वो कल्याण बहा है और जिस मनोबृत्ती के कारण राग, ड्रेस, मोह, आसक्ति, अहनकार, काम, प्रोध, आदि का विचार, उत्पन होता रहे और हमारी मनोबृत्ती संसारिक ताकी और बहती हुई, धुकी हुई बहाए वो पाप बहा है यहाँ पर कल्याण बहावाली मनोबृत्ती की कर्चा सद्गरु कहते हैं, वे कहते हैं कि मानों स्वरुपस्त बृत्ती, मा से कहते हैं, किस से, मा कौन है, आत्मशक्ती, आत्मशक्ती से कहते हैं कि है माता, मेरे पती बड़े सीधे साधे हैं, बड़े ज्यानी हैं, बड़े सम मज़दार है पति को नेया चेतन आत्मा जीव कि यह अनेक धंग से साधक को अंतर मुखता की तरफ प्रेरिद करने के लिए गुरुजन विचार प्रस्तुत करते हैं वे बताते हैं कि अंदर में कई छेत्र हैं एक मन साधना में रुची रखता है ध्यान संयम सेवा में रुची रखता है दया चमा करुड़ा में रुची रखता है अवे एक मन कहता है यह सब क्या जरूरत है और यह सब से क्या होने वाला है अरे धन कमाओ बाल बच्चे खुब हो घर खुब बढ़ा हो जमीन खुब वो जाए अब जरूरत पड़े दूसरे की भी हड़त लो और ना ऐसे मिले तो मार काट करना भी पड़े तो कोई हर्जा नहीं है और भोगों को खुब भोगों चीजों को इकट्की करो एक मन्य भी करता है लेकिन ये करने का फल भाए असांत असंतोस त्रिश्डा और दुख बढ़ते जाएंगे ये अंदर में हमारे अंदर ही कई प्रकार की भावनाये हैं जो हमें ही लूट लेती हैं ठग लेती हैं धोखा दे देती हैं इसलिए इन मनोवरित्यों को छोड़ देना चाहिए इनकी उपेच्छा कर देनी चाहिए इनसे तपश्ट हो जाना चाहिए लेकिन जो कल्यान बहा है सत्यक्मन वरित्यी है उनको श्रयों मिलना चाहिए तो स्वरूपस्त वृत्ति आत्मसक्ति से कहती है कि है माता मेरे जो पती चेतन आत्मा है वे बड़े ज्यानी हैं बहुत समझदार हैं वे रोज उठ करके क्या करते हैं धन्धा कुटी कुटी करत विहान धन्धा कुटी कुटी कुटने के लिए बार बार कहा गया है कि वे कूटते हैं तुबा से उठ करके धान कूटते हैं धान के लिए नाम नहीं आया है लेकिन धान को ही कूटा जा सकता है और धान में एक और अर्थ समाया है शिल और चावल, धना से ही खाध्यान शामग्री मिलती है, लेकिन धान को नहीं खाया जाता है, धना को कूट करके उसमें एक असार तक भूसी होता है, भूसी को निकाल करके फिर चावल प्राप्ट किया जाता है। तो वही बात साहिब यहां कहते हैं कि जो साधव चेतन, जीव, व्यक्ति ही तो साधक होता है तो वो स्वरूपस्त प्रित्ती कहती है कि ज्यानी साधक समझदार साधक सुबा से उठ करके वो धान कूटता है मतलब साधना करता है साधना करते करते ही माया मोह की अंधेरी को मिटाता है करत बिहान बिहान मने विशेश रूप से हान करना जो अंधकार का प्रभाव है रात्री में अंधेरा होता है तो अंधेरे को वो साधना करते करते मिटाता है तो साधना में क्या करना है चावल और भूसी को अलग-अलग करना सार सार को अलग-अलग करना ताहिब ने कहा एक जगे सार सार को गही रहे थोथा दे उड़ाए साधू ऐसा चाहिए जैसा सूप सुभाए सार सार को गही रहे थोथा दे उड़ाए माई मोर मनुशा अतिरे सुजान धंधा कुटि कुटि करत जिहान मतलब सरूप इस्तिकी एवं समाधिलीन बृत्ति कहती है कि है चेतना सक्ती एवं आत्म सक्ती माता मेरा पती चेतन देव बड़ा ज्यानी है पानिरंतर साधना द्वारा अज्यान रात्री का सर्वता नास करता है या चेतन चेतना का पती है जिस चेतन एवं जीव को सुरूप ज्यान की समझ हो जाती है उसकी दुनिया बदल जाती है बड़ी भौर उठांगन बारव बड़े स्वभा ही उठकर के आंगन को जाड़ना पोउचना सफाई करना तंसार में देखा जाता है कि सावधान लोग एकदम सबेरे ही उठकर के अपने घर आंगन घुहारते हैं बड़ी भोर उठ आंगन बाड़, सुबा से उठकर के आंगन को घर को साप करना तो साधक का आंगन क्या है? उसका अंतह करण जो साधना परायन साधक होते हैं, वे सुबा उठकर के मनो निग्रह करते हैं ध्यान करते हैं, अपने आपको देखते, पहचानते, परकते हैं, मन की क्या इस्तिती है, मन में मेरे कितने विकार है, कितनी विश्या सकती है, कितनी चंचलता है, कितनी वाड़ी में कठोरता, रुप्षता है, इस्तकार से साधक अंतर हुख होता है, और ये काम सुवा का गर गाव का अनुवभा होगा ही यहां ऐसा ठोड़े बड़े बिल्डिंग कोठी और महानगरों से चल करके आए हैं वहां भी आकिर लोग घरों में जाड़ू तो लगाते ही हैं खुद नहीं लगाते हैं तो लगाते हैं तो साहिब कहते हैं कि साधक सुबा उठकर के अपने घर आंगन को जाड़ता है जैसे लोग अपने घरों में उठते ही जाड़ू लगाते हैं पोच्छा लगाते हैं बरतन मांगते हैं कपड़े धोते इसनान करते हैं यह सब कारी करते हैं ऐसे ही साधक सुबा उठकर के अपन अंता करण की सफाई करता है और अंता करण की सफाई यहां है कि आत्म द्रिश्की रखना अपने आपको देखना अपने आपको पहचानना सारे पुराफाती सुभाओं को निकाल करके मन को सरल विनम्र निश्काम बनाना भक्तिवान बनना वाड़ी को मिठी हम बाड़ी से कभी भी कड़ू ना बोलें एक कड़वा बोल बोल करके अपने सुभाव व्योहार को अपसर लोग खराब कर लेते हैं बोलने में सैयम तंसार में एक भी प्राड़ी ऐसा है जो असपश्ट वरनात्मक भासा में अपनी बाते कह सकता है दूसरों की बाते समझ सकता है वो कान है मनुस लेकिन मनुस से इस वाड़ी का दुरूपयोग करके ऐसा बोलता है ऐसा वेओहार करता है कि जिसके द्वारा खुद खूब दुखी होता है और दूसरों को दुखी करता है ये वर्दान है वर्दान को अभी साहब क्यों बनाया जाए इससे अच्छा तो अन्ने प्राणी है जो बोलना नहीं जानते समझना नहीं जानते लेकिन वे दुखी नहीं है और हम बोलना जान वाड़ी में संयम रखते तो फिर इससे बड़ा सान की मिलती हमें क्योंकि इसी वाड़ी के माध्यम से हम अपने दुख-दर्द को दूसरों को बता सकते हैं और वो हमारी सहायता कर सकता है दूसरों की बातों को कल्यान की बातों को समझ करके अपने जीवन में उसकी रहनी उसका आचरण करते ज्ञानभप्ति के छेत्र में आगे बढ़ते शेवा सत्सन करके अपना मन पवित्र बनाते और शरूप इस्तिती का काम करते कितना सरल हो जाता ना होता ही है जो इसका सदूपयोग कर लिया विशाल देवर जी ने एक जगे कहा है को आपके साधना बिना मनुस की इस्तिती दूर परान हुआ हमारी का सैयम ये बिना मनुस की स्वरूप इस्तिती दूर चली गई दूर बलकी निकट होना चाहिए मानो जीवन में ये बहुत सरल है मनुस से ही कर सकता है ये काम लेकिन जिसने वाडी का असयम किया तो इससे उसकी शान की उसकी इस्तिर्ता मन की पवित्रता ओधूर हो गई एक देवस्ता है ये सिस्टम है मन का अब उस सिस्टम के अनुशार जीवन को जिएंगे तो शाधना सरल हो जायेगी सुवस्ता सरल हो जाएगी कल्याण की मञंजिल निकट हो जाएगी आध वो व्यवस्ता को हम जीवन में नहीं अपनाएगी तो फिर रगस मेंगिडकी पूस्ताー इस्तिति की पहचान नहीं है वाग पटुता नहीं है, बहुत नालिज प्रात्य कर लेना देश दुनिया का ये नहीं है, बलकि मन की पवित्रता, सद्गुनों की रहनी और वाणी का निशा होना, ब्यवहार कुशन होना और अंतरमुठ होना, इन सब की जरुवत है, तो साहिब कहते हैं कि बड़ी भोर मांगन बाढ़ जो साधक होता है, वो सुवाव उठकर के अपने आपका सोधन करता है, फिर देख, अंताकरण, मन को देखता है, उसमें कौन सी गंदगी आ गई, जैसे घर में नित्प्रति के वेवहार से चलने, और आने जाने से, लेन देन से, दर्वाजे, अथ्वार्ट प्रकी के माध्यम से धूल, गरदा, तकड़ा, धास, पत्ते, त्रिर आने की संभावना रहती है, तो समझदार लोग उसको साफ करते रहते हैं, ऐसे ही मन इंद्रियों के वेवहार से संसार में लोगों के साथ वेवहार करते, अत्वाद सोचते, विचारते, कहते, सुनते, मन में कुछ एक कलमस, कुछ विकार आने की संभावना होती है, तो साधक उसको जारता बुढ़ाता रहता है, तो सद्गरु कहते हैं कि बड़ी भोर उठ आंगन बाडू, बड़ो खांच लिए गोबर काडू, खांच, खांची, टोकरी, गाउं में पसु पाले जाते हैं, आदमी जहां रहता है, वहीं आसपास पसु भी रहते हैं, आकर कहां रखेगा, वो अपने घर में रखेगा, तो घर जहां रहता है, उस घर में अथवा किसी दूसरे घर में पसु पालन किया जाता है, तो जब पसु हैं तो गोबर होगा, उनका पचड़ा होगा, उसकी सफ नहीं पालता है पश्वों के पालन करने से खेती करने में दूद्ध आधि प्राप्त करने में तथा उन से पैसा कमाने में लाग होनता है कई फायदे होते हैं लेकिन अब उस फायदे पाने के लिए उसकी कुछ प्रवित्यां तो अपनानी ही पड़ेगी सफाई की चारापानी की उनके आवाज की व्यवस्था कि सब करना पड़ेगा वो आत्मस्त बृत्ती कहती है कि मेरे चेतन देव आत्म देव रूपी जो पती हैं बड़े समझदार ग्यानी हैं तो वे बुति पूरवक्त सुझ भूज पूरवक्त जीवन का व्यवहार करते है व्यवहार यही है कि सबसे पहले तो वो सुवा उठ करके आगन घर दर्वाजे को बुहार लेते हैं और फिर पसु साले में भी जा करके बड़ी टोकरी ले करके गोबरागी को भी साथ करके फेक देते हैं दूर घूर में तो यहां पर टोकरी क्या है और गोबर क्या है फेक ना क्या है कौन फेखता है साधक साधक की मनो वित्ति वह देखता है कि मेरे अंदर यह पांच ग्ली आरुपी पसुन जतन बिन मिरगन बाड़ी उजारा तो यह मिरगा कौन है इंद्रिया यही तो पसल नहीं तो यह इंद्रियों के व्योहार में कुछ मल इकठा होता है तो साधक तोकरी लेकर के जाता है कौन सी टोकरी वो टोकरी है जिग्यासा की भाव की मनमें पात्रता होने चाहिए बिना पात्रता के हम कुछ नहीं प्राफ्य कर सकते हैं ओर गोबर क्यों सा गोबर है विसया सक्टी का गोबर कंदगी इंद्रियों में इंद्री और विशय रे इसे तो दस है लेकिन पांच की चर्चा एहां पर हम करेंगे ज्यान इंद्रियां पांच ग्यान इंद्रियां पांच करम इंद्रियां ग्यान तो उसक birthday उसके दोस कुछ फान्य होते है तो उन்ना सुथ उसको साधक करता रहता रहा है कि यह तो कि आ तो साधक कार कर दो ना शक्ति के टोकरीले कर के तो विश्या सक्ति के गोबर को कार्ण अथफ Lex पुरी तरफ से पोच करके उठा करके साथ कर देता है और दूर ले जा करके फेक देता है मतलब है कि साधक का ये करतब है कि वो सब समय अपने मन को देखता है मनो द्रश्टा होना और वो विश्या सक्ती से निवृत्ती प्राप्त करने के लिए सब समय सावधान रहता है इस मलिंता का त्याब करने वाला बरम सांती को प्राप्त करता है मन में जैसे घर में गोबर आदिकाब पड़े रहना घर की गंदगी है ऐसे मन में विश्या सक्ती का अज्ञान का मल पड़े रहना और रागद्वेश का मल पड़े रहना ना बड़ा दोस है कितनी गंदगी है और इस गंदगी से बहुत लोग प्रेम करते हैं और एक तरफ कहते हैं कि हम बहुत सफाई सक्षतावाले हैं अब मन में अगर गंदगी भरी हुई है तो क्या सफाई है इसलिए शांती चुप को चाहिए कि बाहर वो ब्योहार में काम करते हुए जहां रहता है घर परिवार वो तो ठीक है साफ करना ही है लेकिन उस से ज़्यादा अपने अंताकरण को पने मन को साफ करता है तू वो मनोवरित्ति कहती है स्वरुपस्त वित्ति आत्मसक्ती से कि मेरे चेतन देवपती है वो क्यवल इतना ही नहीं है कि सफाई प्रेमी है और मेहनत करते हैं ओधान कूढते हैं सार शार का निरड़य करते है भरांगन को जाड़ कोच करके साफ रखते हैं और बड़ी तोक्री लेकर के गोगर आदी को तो फेकते ही हैं इतना ही नहीं उनका सुभाव भी बड़ा अच्छा है बासी भात मन से लिहल खाए जब वे सफायादी से करके साफ काम से छुट्टी पाते हैं तो फेक कुछ खाना पीना चाहि रहता है और जाकर के मास्त हो करके मन से प्रेम पुर्वक्त खा लेते हैं उनके लिए ऐसा नहीं कि सुभई से चुला गर्माओ और खटपट करो बढ़िया ताजा भजिया पकोडी बनाओ कुछ नहीं भात रखा रहता है पहले वाले दिन का बना हुआ और उसी को वे खा ल सदूपियोगो जाता है चीज का हो कि आषी कि वात कोई ना भी खाये, कुई बात नहीं किन्तु यहाँ जो वासी खाने की बात है वे उसका बराज गहरा अर्थ ए वासी का मतलब होता है पूरवक्ता पहले का मना हुआ भोजन तो पहले के पिये हुए कर्म वो आज प्रारभ रूप में सामने आएंगे सुखदुक के रूप में आएंगे और उसको जो साधक बिना सिकायत किये बिना चिंता विलाब किये बिना किसी की निंदा किये प्रेम से स्विकार लेता है कियो किसी की निंदा करेगा यह अपना कमाया हुआ है तो उसको हम स्विकार है मतलब प्रारभ भयात्रा को सुखदुक जो भी उसके जीवन में है स्विकार भाव पूर्वाग प्रशन्दता से उसमें अपने जीवन को व्यतित करना यह बासी भाद को प्रेम से खाना प्रारभ तीन प्रकार के कर्म होते हैं एक होता है क्रिमाड और दूसरा होता है प्रारभ और तीसरा होता है संचित तीन प्रकार के कर्म होते हैं क्रिमाड उसे कहते हैं जिसको वर्तमान में सकाम भाव पूरवक सकाम भावना में राग भी होता है द्वेस भी होता है राव्य देश पूरवक्त जो कर्म किये जाते हैं उसे प्राव क्रिमार कहते हैं क्रिमार और यही बंधन देते हैं क्रिमार करम ही आगे फिर यही प्रारव्ध के रूप में भी बदल जाते हैं और यही संचित के रूप में भी हो जाते हैं। इसलिए मूल को पकड़ना चाहिए, मूल में सावधानी रखना चाहिए, जो पहले ही अपने करमों को बड़ी सावधानी पूरवक, पवित्रता पूरवक, सजगता पूरवक, विवेक पूरवक, अनाशक्ती पूरवक करता है, उसके जीवन में क्रिमाण नहीं बनते हैं। क्रिमाण को साधक, विवेकवान साधक रोक देता है। करम तो करता है, करम करना नहीं छोड़ सकता, कोई नहीं छोड़ सकता, कोई मालो बड़ा धंधा व्योहार व्यापार ना करे, बहुत लोगों के संपर्त में ना रहे, कु चीजों को रखना, उठाना, कपड़े पहनना, यह भी तो करम है, इनमें भी अगर हम राग करेंगे, अथवा इनमें भी द्वेश करेंगे, इनके लेने देने वालों से द्वेश करें और राग करेंगे, तो करम हो गए, लेकिन जो विवेक मान होते हैं, इन करमों को करते हु करो is कर्म करता है लेकिन कहीं असा आप एक्षा नहीं रखते हैं इस दिए को किता में निशकाम करो कर्म करो और फल की इच्छा ना रखो तो साधक ऐसे ही करता है उसकत सावधान रहता है व्योहार करते समय कहीं राग नहीं करता राग महा जंजाल है अज देश देश तो खुला सत्रू है राग छीपा हुआ सत्रू है वो दिखता नहीं है लेकिन वो देश का भी बाप है दुख दाई है क्योंकि राग बड़ा प्यारा लगता है और जो प्यारा बन करके आता है उसको त्यागना थोड़ा कठिन होता है समझ में नहीं आता है उसके मुखवटे अलग होते हैं और उसका स्वरूप बिल्कुल प्री दिखता है इंतु ऐसा हमारी गर्दन काटता है कि उससे उबर पाना कठिन होता है तो राग ऐसा ही है काम वाशना और लोग आसकती यह राग के रूप में ही आते हैं प्राणियों के प्रती जो अकर्शन उत्पन होता यह राग के रूप में और इसी में हम ठगा जाते हैं राग रात्री की तरह है रात्री में असाउधानी ह होती है रात में वेक्ति सोता है और डांक लूट ले जाते हैं दिन में जागता है तो राग से सावध्हान लेकिन भेस भी ना करें हम राग और द्वेस इन दो साधनों से दो साधनों से जुड़ते हैं राग किये तो किसी से जुड़े ही वो समझ में आता है कि उनके पास बैठना उठना बोलना बतियाना और लेंदनक Maram ये राग हो रहा है, समझे हैं जाता है, उसमें हमारा चित फंसा है, उसको देखे बिना, उसको देखे बिना, उसको जाने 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 बिना, उसको तो देख लें और उसके पास बैट जाएं, वो हमारे पास आके मिल लें, इसके कार से मन होता है कि जो प्यारा है प्रेमी है, उसको हम देख हैं, सुनें, मिलें उससे, उसके गर यह समना हो, तो क्या हरजा, क्यों उसके बिना तुम बेहाल हो रहे हो, कौन विसी व्यक्ति और वस्तु ऐसी है जिसके बिना तुम्हारा काम ना चले ऐसा कोई नहीं है जीओ अकेला है उसको अकेले रहने दो इसलिए का जाता है अशंग इस्तिति को अपनाना असंग अयम पुरुसहा मैं असंग अकेला हूँ और चेतन पुरुस हूँ अपनी उस दसा में हम ठारें तो करना नफरत करना और किसी को चिन करने की भावना क्यों ऐसा करते हैं हमारे मन में किसी प्रकार का आहम है कोई मन में आशक्ति है कुछ पाने की कामना है मान सम्मान नहीं रुपिया पैसा पाने की मान सम्मान पाने की कामना है उनसे हम नफरत करते हैं इसका मतलब यही है कि वे मेरे प्रेम में मेरे मैं जहां राग करता हूँ चाहे बात हो चाहे वस्तु हो चाहे व्यक्ति हो उस राग वाली बात में ये बाधा उत्पन करता है इस इस जित वह द्वैस करेगा ये दोनों एक सिख्के के पहलूं है एक के बीना दूसरा रहा ही नहीं सकता है इसलिए साधक पहले से क्रिमाण कर्मों को रोकता है अक्रिमाण कर्म रोकने का मतलब है राज द्वैस के ऊपर उठना बहुत तूप्ष में रोग हैं इसकी सत्संज में जाकर संतों गुर्जनों के विवेक यिक्त जज्यान को नहीं अपनाएंगे कोई नहीं कर सकता है और इसी आग में विवेक मानशादक होते हैं वे राग का त्याग करते हैं मतलब वे जब रागद्वेस को त्याग कर दिये क्रिमाण को रोंग दिये क्रिमाण करम बंधन दाई करम उनसे होते नहीं अब रही बात है कि दूसरा करम है प्रारब्ध प्रारब्ध है पूरो का कमाया हुआ सुख दुख जो कुछ आ जाता है आज जैसे हम वह ऐसा करम नही पेड़ गिर गया उसके ऊपर तो कोई जनम में पाप नहीं किया जाओ वार अगर भगवान ने किया तो भगवान बहुत बेकार अद्नी में है क्यों ऐसा किया निर दोस वैक्ति को इसी के साथ उसने अभी कोई दुर्भ्योहार किया ही नहीं बड़ा मासुम निर्मल मन का इससे पता चलता है कि पूरो का कमाया हुआ है तो ये प्रारब्ध में पूरो का कमाया हुआ आ जाता है तो सद्गुरु कहते हैं कि पूरो के कमाये हुए धनों को और उन चीजों को वो सह लेता है जैसे परिष्टिती आती है उसको निभा लेते हैं बासी भात का मतलब है पूरो का कमाया हुआ तो मैं कहे रहा था कि क्रेमाण प्रारभ्ध और तीसरा है संचित संचित का मतलब होता है कि जो पहले से चिपा हुआ है करम तो वो ज्यान वैराग से विवेक द्वारा उसको साधत मश्ट कर देता है पड़ो घय ले लिए पानी को जाए बड़ा घड़ा गाउं का या सामान ने अनुभव है कि लोग बड़े घड़े लेकर दूर कुआ तालाब जरने आधि से पानी लेने जाते हैं अच्छी समझदारी ही मानों बड़ा घड़ा है जिसे लेकर साधक साधु संतों की सबसंग रूपी सच सरोवर में जाता है और वहां से यान का पवित्र जल भर भर करके लाता है बड़ा घड़ा का मतलब है कि समझदारी का बड़ा घड़ा मन में ऐसी सदपात्रता रूपी घड़ा स्रद्धा और प्रेम का घड़ा वहाँ पर ज्यान का पवित्र जल भर भर करके लाता है ताथ पर यह है कि सच्चा साधक सदेव सतसंग परायड होता है वहाँ नित्य सच्चंग में बैट करके अपनी समझ का सद्ग्यान से समझ को सद्ग्यान से भरता है सद्ग्यान का पवित्र जल भर भर करके वो लाता है ताथ परियाय कि सच्चा साधक सदेव सतसंग परायड होकर के वो रित्य सच्चंग में बैटता है और अपनी समझ को सदग्यान से भरता है अपनी संया की मैं बाधूंगी पाठ ले बेचूंगी हाटो हाट तरू पस्तवित्ती पैती है कि मैं अपने ज्यान पतिदेव की महिमा को सदेव अपने हिरदय में रखूंगी और उसे सदेव खैलाती रहूंगी अर्थिया है कि जो साधक जो व्यक्ती उपर यक्त दिद्व आचरणों से कमपन्य होता है जिसके चित्त में ऐसा भाव सदेव बना रहता है उसका आचरण मजबूत रहता है उसकी मनोबृत्ती पत्नी सदेव आनन्दित होती है जिसकी रहनी दिद्व है उसकी मनोबृत्ती आनन्द में होगी ही और जिसके ये दोनों है उसकी सुगंधी संसार में फैलती रहेगी कहाए कबीर ये हरी के काज जोया के ढिग रही कोनी लाज ये हरी के काज हरी का मतलब यहाँ पर ग्यान ये ज्यान की ऐसी रहनी है ज्यान ऐसी दसा है कि जिसको प्राप्त करके जुईया के धिक रही कौनी लाज ऐसे देवी के ज्यान कहता है ज्यान किसके पास होता है चेतन आत्मा के पास तो चेतन आत्मा कहता है कि जिसके पास ऐसी रहनी है ऐसा बोध है और ऐसा उसकी जीवन की दिग्व इस्पिती है जिसकी रहनी दिग्व है उसकी मनोब्रिती आनन्नमय होगी ही जिसके ये दोनों है उसकी सुगंधी संसार में फैलेगी ही कहाएं कबीर या हर के काज जोईया पे भीग रही कौनी लाज ऐसे हरी ज्यान के पास रहने में भला कौन सी लज्जा है ऐसे शुरूप गोध शुरूप ज्यान आत्म ज्यान को अपनाने में भला कौन सा दोट है कौन सी लज्जा है कौन सी विवस्ता है इसलिए साधक को अंत कर दो आत्म शक्ति के साथ निवगन होना चाहिए शरूप के साथ अनुराढ़ रखना चाहिए तो यहto मनोवृत्थी कहती है सुरूप की ओर वह ने वाली जो मनोवृत्थी है इस पिरित की है उसका पर शर्म देने वाले हैं इसलिए साधक को बहिर मुक्तार से उतकर के अंतर्मुख हो करके अपने कल्यान का अपनी शांत की तरफ विचार करना चाहिए और साब तरफ से निर्पेक्ष होकर ततस्त होकर के जिसने अपने आपको पहचाना सुरूप की तरफ अनुराग बढ़ाया उसी का जीवन धन्य होता है तो इस धंग से सद्गुरू ने इस पद को बड़ा मनोवैज्ञानिक धंग से पिस्त्रित चर्चा किया है कि माई मोर मनुसा अतिरे सुजान जब तक विवेकवान सद्गुरू संतों के द्वारा उनकी चर्चाएं उनकी ठीका व्याक्था और उनके गुरुमुक वाणी से नहीं सुना जाता तब तक सहज अपने मन से कोई उसकी चर्चा करे और उसको सुने का है तुव इसे समझ में नहीं आता है साहिब कहते हैं माई मोर मनुशा अतिरे सुजान धन्धा कुटी कुटी करत भिहान बड़ी भोर उठांगन बाड़ बड़ो खांच लिए गोबर काड़ वासी भात मन से लिहल खाए बड़ो घैल लिए पानी को जाए अपनी सहिया की मैं बांधूंगी पाठ लेवे चूंगी हाटो हाट कहाए कबीर ये हरिके काज जोईया के धिग रही कौनी इलाज इसकार ये रूपक और इसका बहुत मनोवाई ज्यानिक इत्रन सद्गुरु कबीर ने खीचा है तो आज हम इस तर चर्चा किये आप सब लोगों ने काफी देर से हमारी बातें सुनते रहे और सद्गुरु कबीर के इसे बड़े ही गहन गंभीर विचार का मनन किये इसी प संग ही काहिए बड़ो घाय ले पानी को जाए तो जो अंता करण को पवित्र बना करके और पात्रता अपना करके विश्या सक्ति को त्याब करके स्रद्धामान बन करके सक्संग का निलंतर सेवन करता है उसी की तो मनोवृत्ति सुरूपाकार होगी और सुरूपाकार मनोव कि के विना ह्यस्टि कभी व नहीं सकते हैं विस्याकार हम बने रहे और विस्याकार बने रहने में कभी भीजित्त कि स्थिर्था मन की शừa Как और जीवन में सुख्र के दर्शन हो ही नहीं सकते हैं उसलिए देह 회 कि झा TF4 प्यों चले च्छाने कि देहा कार्नी कभी वी श layer कि लेने नहीं देखी है तो आज की सब्संग सभा एंकर समय करते हैं। बोलिए सद्धी गुरु देव की जये।